हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे चॉकलेट पिज़्ज़ा विदाउट ओवन। उसके लिए हमने पेन में यहाँ सबसे पहले अपने ड्राई फ्रूट, जैसे मैंने यहाँ काजू और आलमंड लिया है, उसे रोस्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं रोस्ट हो चुका है। उसे निकाल कर फिर हम उसी पेन में घी या बटर लगाकर अपने पिज़्ज़ा बेस को अलट पलट कर सेक लेंगे। जब यह थोड़ा सिक जाए तब हम इसे किसी भी प्लेट में रख कर उसे डेकोरेट करेंगे। यहाँ हम सबसे पहले चॉकलेट सिरप लगाएँगे। इसे किसी भी स्पून या नाइफ़ की सहायता से अच्छी तरह से पिज़्ज़ा बेस पर स्प्रेड कर लें। अगर आपके पास चॉकलेट सिरप ना हो तो आप चॉकलेट को मेल्ट कर कर भी लगा सकते हैं। आप इसे घर में अवश्य ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और यह झटपट बनने वाला पिज़्ज़ा है। बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है ये। उसके बाद हम इस पर अपन चीज़ को डालेंगे। यहाँ मैंने भेज चीज़ लिया है, उसे भी अच्छी तरह से स्प्रेड कर ले। फिर हम उस पर रोस्ट किए हुए आलमंड एंड काजू को डालेंगे। आप यहाँ कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। अगर आपको मेरा यह वीडियो या रेसिपी अच्छा लगे तो आप इसे कमेंट, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम इसमें चॉकलेट्स डालेंगे। यहाँ मैंने चॉकलेट रोल लिया है, आप इसकी जगह कोई भी अपने मनपसंद चॉकलेट्स को डाल सकते हैं। इसे हम अच्छी तरह से चारों ओर स्प्रेड कर लें। अब हम एक साइड में अपने पेन को हीट होने के लिए पाँच मिनट के लिए गैस पे रख देंगे। हमारा पेन जो हीट हो चुका है, अब हम अपने पिज़्ज़ा बेस को उस पर रखेंगे और उसे किसी भी ढक्कन से ढककर दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। आप देख सकते हैं हमारा जो है पिज़्ज़ा, चॉकलेट पिज़्ज़ा बन के तैयार है। अब हम इसके ढक्कन को हटाएँगे और गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। फिर इसे हम किसी भी प्लेट में निकाल लें और इससे फिर से हम चॉकलेट सिरप डालकर डेकोरेट करेंगे और इसे हम किसी भी नाइफ़ या पिज़्ज़ा कटर की सहायता से कट कर लें। आप इसे अवश्य ट्राई करें, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।